नमस्कार बच्चों, मैं doctor Sumant Singh, teachers academy online platform Prayagraj से। बच्चों आजकल हम देखिए Botany में झटपट सीरीज ला, लाए हैं। आज हम बात करेंगे Ecophene and Ecotone की हम बात करेंगे। आपको पता है कि एक इकोलॉजिस्ट थे जिसका नाम था रामाकृष्णन। रामाकृष्णन ने एक प्लांट पर काम किया था जिसका नाम था यूफार्बिया हिरिटा। उन्होंने यूफार्बिया हिरिटा पर काम किया था। उन्होंने यूफार्बिया हिरिटा को दो जगह ग्रो करवाया, एक फुटपाथ पर, एक ग्रास लैंड में। आज दोनों जगह देखा, दोनों फार्म जो अलग-अलग जगह को ग्रो करवाया था उनके वेजिटेटिव स्ट्रक्चर में अंतर था। फिर दोनों को जब एक जगह ग्रो करवा दिया सेम हैबिटेट में, तो सेम इन्वायरमेंट में, तो जो डिफरेंसेस थे वो डिसअपियर हो गए। तो इन्होंने ये कहा रामाकृष्णन ने कि ये जो वेरिएशन आया था वो इन्वायरमेंट के कारण आया था। तो हम बात करेंगे क्या, Ecophene की और Ecotone को। चलिए हम बात करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे Ecophene की। हम बात करेंगे Ecophene, Ecophene की बात करेंगे। देखिए क्या है, environmentally, environmentally, environmentally induced, environmentally induced variation, environmentally induced variation is known as, is known as ecophene, is known as ecophenes. तो इन जो वेरिएशन इन्वायरमेंट के कारण आता है, जिस वेरिएशन को इन्वायरमेंट इंड्यूस करता है उसको हम इकोफीन्स कहते हैं। अभी हमने बात की थी रामाकृष्णन की। और आगे देखिए दूसरी जो चीज इसमें है वो है आपका Ecotone. दूसरी चीज जो इसमें है वो है Ecotone. Ecotone ये क्या देखिए, transition zone, transition zone between, transition zone between two different, two different community, two different community is known as, is known as ecotone, ecotone. तो transition zone between two different community is known as ecotone. आपको पता है जैसे गंगा नदी गंगोत्री से निकल करके जाके बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं, तो जहाँ गिरती हैं ये गंगा है, उधर सागर है, तो जो गंगा सागर बनता है वो क्या Ecotone है, क्योंकि ये फ्रेश वाटर बॉडी, गंगा नदी फ्रेश वाटर बॉडी है और सागर के वो आपका मरीन बॉडी है, तो दोनों की अलग-अलग कम्युनिटी है, दोनों जहाँ के मिलते हैं वो क्या है, Ecotone है। तो transition zone between two different community is known as ecotone. और इन्वायरमेंटली इंड्यूस्ड वेरिएशन को हम कहते हैं इकोफिन्स। और एक चीज़ और बता दें, अगर आप, अगर आप TGT, PGT, GIC और LT की तैयारी कर रहे हैं तो आप टीचर्स एकेडमी पर हमसे जुड़ सकते हैं। TGT, PGT, GIC, LT biology में तैयारी करते हैं तो आप हमसे जुड़ सकते हैं। तो ओके बेटा जी, थैंक यू बेटा जी।